हेलो वीवर्स वालकम टू बैस्ट एंजल ट्रेवल्स जैसा के आपको पता है कि जैसे ही हमारे पास कोई नही अपडेट आती है तो हम सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के जरिये से यहां फेस्बूप चैनल के जरिये से सो फिलहाल हमारे पास एमेल आई है एमरेट्स एरलाइन के बारे में जो लोग दुबई जाना चाहते थे उनको पता ही है कि 6 कंट्री अलोग किया था यूई ने के वो एंडर कर सकते हैं और आज जो एमेल आई है वो रैपिड टेस्ट के बारे में है और मैं आपको पढ़के स अवेलिबल होगा आप वहां से रैपिड पीसिया टेस्ट करवा सकते हैं और आपको चार गंटे पहले जाना होगा एरपोर्ट पर और अलिजिबल दुबई बॉन कस्टमर और रुक्वेस्टी टू रुपोर्ट इद स्याल कोट इंटरनेशनल एरपोर्ट फोर अगस्ट फ पर पहले देख लेना है कि आपका वैलिड एंटरी पर्मिट है के नहीं है क्योंकि यहां लिखा हुआ है ओल अलिजिबल दुबई रैजिडेंट वीजा होल्डर तो अंशूर देर होल्ड ए वैलिड जीडी एफ पर ए अप्रूवल सो आपने अप्रूवल किस तरह चेक करन नंबर देना है उसके बाद आपने पासपोर्ट नंबर देना है उसके बाद आपने पासपोर्ट सेलेक्ट कर लेना है पासपोर्ट सेलेक्ट करने के बाद आपने अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेनी है और नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद आपने आइम नोटर अगर red color का लिखा होगा तो आपकी entry नहीं, अगर green color का लिखा होगा तो आपकी entry है यहां लिखा हो है dear customer, you fulfill the requirement to enter the country and you can proceed with the complication of your travel, proceed wishing you continue health and wellness यहां already mention किया गया है कि आप entry कर सकते हैं UAE के लिए, यह आपके पास approval है, आप इसकी copy भी ले ले, साथ और ticket लेके passport लेके, आप rapid PCR टेस्ट को आएं उसके बाद आप travel कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बास यही था, इसी तरह मजीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को visit करते रहेगा, thank you for watching, thank you so much